Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को यूथ कंपटीशन का चैप्टर टेन बंगाल शैली का क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, इनमें से किस भारतीय कलाकार को 1950 में डीलिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन ए है M F Husain, option B है मीरा मुखर्जी, ऑप्शन सी है जामिनी राय, ऑप्शन डी है नंदलाल बसु। तो 1950 में डीलिट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? नंदलाल बसु को। नंदलाल बोस का टाइम पीरियड 1882 से 1966 ईस्वी है। इनका जन्म बिहार राज्य के मुंगेर जिले में हवेली खड़गपुर नामक गांव में हुआ था। ठीक है, इन्हें नव बंगाल शैली का प्रारंभकर्ता भी माना जाता है और शांति निकेतन में इन्हें बाबू मोसाई या मास्टर मोसाई के नाम से भी जाना जाता है और इन्हें शिव सिद्ध कलाकार भी माना जाता है। इन्हें उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत माता को किसने चित्रित किया था? ऑप्शन ए है नंदलाल बोस, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है गगनेंद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन डी है अवनींद्र नाथ टैगोर। भारत माता को अवनींद्र नाथ टैगोर ने चित्रित किया था। ठीक है, कब किया था? 1950 ईस्वी में। और इसका माध्यम क्या था? तो वॉश तकनीक था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शनीय मूर्ति श्रमजीत किस चीज से बनी है? ऑप्शन ए है चांदी, ऑप्शन बी है ग्रेनाइट, ऑप्शन सी है पीतल, ऑप्शन डी है सीमेंट। श्रमजीत का माध्यम रहा है, वैसे तो कांस्य से रहा है, ऑप्शन में यहाँ कांस्य से नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर पीतल माना गया है सही ऑप्शन। ठीक है, देखिए इसे श्रम की जीत या ट्रम्फ ऑफ लेबर भी कहते हैं और इसका माध्यम कांस्य है और ये उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में बनी थी। जो मुख्य मूर्ति है वो मरीना बीच चेन्नई में स्थापित है और दूसरी आधुनिक राष्ट्रीय कला संग्रहालय दिल्ली में संग्रहित है। ठीक है, जिसे एनजीएमए या नगमा भी कहते हैं। इस मूर्ति का विषय क्या है? तो इस मूर्ति का विषय है कि इसमें चार पुरुषों को एक बड़े आकार के पत्थर को ढकेलते हुए दर्शाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल चित्र शैली के प्रवर्तक चित्रकार कौन थे? ऑप्शन ए है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी है गगनेंद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन सी है अवनींद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन डी है नंदलाल बोस। बंगाल चित्र शैली के प्रवर्तक चित्रकार अवनींद्र नाथ टैगोर थे। अवनींद्रनाथ टैगोर का टाइम पीरियड 1871 से 1951 ईस्वी है। अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म 7 अगस्त 1871 ईस्वी में पश्चिम बंगाल के जोडासाको नामक ग्राम में जन्माष्टमी के दिन हुआ था। ठीक है, इन्हें भारत में वॉश पद्धति का जनक, पुनर्जागरण शैली का जनक, शिल्प गुरु, कला गुरु आदि नामों से जाना जाता है और इन्हें बंगाल शैली का पिता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिकथन ए, अवनींद्रनाथ टैगोर ऐसे कलाकारों में से एक थे जिन्होंने भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के लिए भारत माता का चित्र बनाया। कारण आर है, भारत माता भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के लिए प्रतीकात्मक स्वरूप रही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ए सही है और आर भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस विख्यात कला समीक्षक ने बंगाल शैली के चित्रों का प्रसार किया उसका नाम बताइए। ऑप्शन ए है doctor Anand Kentish Kumar Swami, option B है मुल्क राज आनंद, ऑप्शन सी है केशव मलिक, ऑप्शन डी है देवी प्रसाद। तो विख्यात कला समीक्षक जिसने बंगाल शैली के चित्रों का प्रसार किया उसका नाम है डॉक्टर आनंद केंटिस कुमार स्वामी। ठीक है, ये क्या है आनंद कुमार स्वामी? तो ये कला समीक्षक एवं इतिहासकार हैं और इनका जन्म 22 अगस्त 1877 ईस्वी को कोलंबो श्रीलंका में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बंगाल स्कूल में लघु चित्रों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है भारतीय परंपरा के आधार पर, ऑप्शन बी है ग्रीस रोमन कला का प्रतिबिंब, ऑप्शन सी है सुंदर रंग योजना, ऑप्शन डी है अजंता पेंटिंग्स का प्रभाव। तो बंगाल स्कूल की कौन सी विशेषता नहीं है इनमें से? वो है ऑप्शन बी ग्रीस रोमन कला का प्रतिबिंब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल स्कूल के मार्गदर्शक थे। ऑप्शन ए है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी है जेपी गांगुली, ऑप्शन सी है जामिनी राय, ऑप्शन डी है केजी सुब्रमण्यम।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अवनींद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिकथन ए, अवनींद्रनाथ टैगोर ऐसे कलाकारों में से एक थे जिन्होंने भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के लिए भारत माता का चित्र बनाया। कारण आर है, भारत माता भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के लिए प्रतीकात्मक स्वरूप रही। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस विख्यात कला समीक्षक ने बंगाल शैली के चित्रों का प्रचार किया उसका नाम बताइए। तो उसका नाम है doctor Anand Kentish Kumar Swami. Next question है, अभिकथन ए है, आदिमवाद तथा पर्यावरणवाद कला भवन शांति निकेतन के मार्गदर्शी सिद्धांत थे। तर्क आर है, कला भवन में आधुनिक की बजाय शिक्षा की परंपरागत पद्धति को प्राथमिकता दी जाती है। तो यहाँ जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि ए सही है परंतु आर गलत है। ठीक है, क्या है? ए सही है, आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास आरंभ होता है। ऑप्शन ए है बंगाल स्कूल से, ऑप्शन बी है कलकत्ता स्कूल से, ऑप्शन सी है मद्रास स्कूल से, ऑप्शन डी है लखनऊ स्कूल से। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल स्कूल से। भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास बंगाल स्कूल से आरंभ होता है। ठीक है, देखिए भारतीय कला के पुनरुत्थान का आंदोलन बंगाल से ही आरंभ हुआ माना जाता है, जो कला में बंगाल स्कूल शैली के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, आधुनिक भारतीय कला को नया जीवन प्रदान करने में ईवी हैवेल व अवनींद्रनाथ टैगोर का सर्व सर्वाधिक योगदान माना जाता है। और बंगाल शैली का बंगाल शैली जो है अठारह सौ पंचानवे से 1920 ईस्वी के मध्य तक की कला शैली से संबंधित मानी जाती है। ठीक है, इस शैली को ठाकुर शैली या टैगोर शैली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर एन टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी 1930 में हुई। ऑप्शन ए है पेरिस में, ऑप्शन बी है जापान में, ऑप्शन सी है मुंबई में, ऑप्शन डी है कोलकाता में। आर एन टैगोर यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी 1930 ईस्वी में कहाँ हुई थी? पेरिस की गैलरी पिगाल में हुई थी। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म जोरासांको पश्चिम बंगाल में 1861 ईस्वी में हुआ था और सड़सठवें वर्ष में इन्होंने चित्रकारी करना शुरू किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चित्रकला की नवीन जागृति के पिता किसे कहते हैं? ऑप्शन ए है ईवी हैवेल, ऑप्शन बी है राजा रवि वर्मा, ऑप्शन सी है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन डी है नंदलाल बोस। तो भारतीय चित्रकला की नवीन जागृति के पिता किसे कहते हैं? अवनींद्रनाथ टैगोर को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल शैली के चित्रकारों ने किस तकनीक का प्रयोग किया? ऑप्शन ए है तेल, ऑप्शन बी है टेम्परा, ऑप्शन सी है वॉश, ऑप्शन डी है पेस्टल। बंगाल शैली के चित्रकारों ने किस तकनीक का प्रयोग किया? वॉश तकनीक का प्रयोग किया था। ठीक है, वॉश पद्धति की बंगाल में अधिकांश चित्रकारों ने अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की लोक कला जी एन टैगोर की चित्रकला कैसी दिखाई देती है? ऑप्शन ए है घनवादी, ऑप्शन बी है जंगलवादी, ऑप्शन सी है भविष्यवादी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। बंगाल की लोक कला गगनेंद्र नाथ टैगोर की चित्रकला घनवादी दिखाई देती है। यहाँ ऑप्शन ए घनवादी सही हो जाएगा। देखिए, गगनेंद्र नाथ टैगोर का टाइम पीरियड अठारह सौ सड़सठ से 1938 ईस्वी है। इनका जन्म जोड़ासांको पश्चिम बंगाल में हुआ था। ठीक है, और 1921 ईस्वी में गगनेंद्र ने घनवादी प्रयोग आरंभ किए थे, इसलिए इन्हें भारत का प्रथम घनवादी चित्रकार भी माना जाता है। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि भारत का प्रथम व्यंग कलाकार किसे कहा जाता है? तो गगनेंद्र नाथ टैगोर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति निकेतन किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है पंजाब। तो शांति निकेतन किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई? अठारह ईस्वी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत शिल्प षडंग पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन ए है यामिनी राय, ऑप्शन बी है सीताकांत महापात्र, ऑप्शन सी है अवनींद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन डी है गगनेंद्र नाथ टैगोर। तो भारतीय शिल्प षडंग पुस्तक के लेखक कौन है? अवनींद्र नाथ टैगोर हैं। ठीक है, देखिए अवनींद्र नाथ टैगोर ने लगभग 20 पुस्तकों की रचना की थी, जिसमें से कुछ प्रमुख हैं। उनके नाम हैं जैसे an introduction to Indian artist anatomy, और है भारतीय कला का परिचय, ममता, शिल्पायन, बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली आदि इनकी पुस्तकों के नाम हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीतांजलि के रचयिता हैं। ऑप्शन ए है दिनकर, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है राजेंद्र नाथ, ऑप्शन डी है कैलाश वाजपेयी। तो गीतांजलि के रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर और ये जो गीतांजलि कृति है इसी पर इन रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवनींद्रनाथ टैगोर कौन थे? ऑप्शन ए है बंगाली कवि, ऑप्शन बी है कला समीक्षक, ऑप्शन सी है प्रसिद्ध पारंपरिक कलाकार, ऑप्शन डी है भारतीय चित्रकला के पिता। तो अवनींद्रनाथ टैगोर क्या थे? भारतीय चित्रकला के पिता थे। इन्होंने भारत में बंगाल शैली का प्रारंभ करके वॉश चित्रण पद्धति का आरंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षितींद्रनाथ मजूमदार द्वारा चित्रित चित्र का शीर्षक है। ऑप्शन ए है तीन बहनें, ऑप्शन बी है चैतन्य और मोर, ऑप्शन सी है यूनियन, ऑप्शन डी है अभिसारिका। तो क्षितींद्रनाथ मजूमदार का चित्र है अभिसारिका। या तो इसको अभिसारिका कहते हैं या तो कभी-कभी राधा का अभिसार चित्र किसका है, ऐसे भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो वो किसका है? क्षितींद्रनाथ मजूमदार का। ये अभिसारिका चित्र इनका दूसरा चित्र है, ठीक है। क्षितींद्रनाथ मजूमदार का जो पहला चित्र है वो कौन सा है? तो वो है बालक ध्रुव की तपस्या, ठीक है। देखिए क्षितींद्रनाथ मजूमदार का जो टाइम पीरियड रहा है वो अठारह सौ इक्यानवे से 1975 ईस्वी का रहा है, ठीक है। क्षितींद्रनाथ मजूमदार ने 1 सितंबर 1942 ईस्वी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कला विभाग की स्थापना भी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल स्कूल के चित्रकार हैं। ऑप्शन ए है राम कुमार, ऑप्शन बी है नंदलाल बोस, ऑप्शन सी है अमृता शेरगिल, ऑप्शन डी है शांति दवे। तो इनमें से बंगाल स्कूल के चित्रकार हैं नंदलाल बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय आधुनिक कला के क्षेत्र में कलकत्ता ग्रुप की स्थापना किसने की? ऑप्शन ए है के एन मजुमदार, ऑप्शन बी है रथिन मित्रा, ऑप्शन सी है निरोध मजुमदार, ऑप्शन डी है पारितोष सेन। कलकत्ता ग्रुप जिसे ग्रुप 1943 भी कहते हैं, ठीक है। तो इसकी स्थापना तो वैसे प्रदोष दास गुप्ता ने की थी, पर यहाँ ऑप्शन में प्रदोष दास गुप्ता नहीं है तो यहाँ पर निरोध मजुमदार भी सही हो जाएगा, ठीक है। अगर निरोध मजुमदार और प्रदोष दास गुप्ता दोनों दिया होता तो प्रथम प्राथमिकता जो है उन प्रदोष दास गुप्ता को दी जाती, उसको सही किया जाता, पर ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ निरोध मजुमदार सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदलाल बोस का चित्र दांडी यात्रा किस माध्यम से है? ऑप्शन ए है वुडकट, ऑप्शन बी है लिनोकट, ऑप्शन सी है सिल्क स्क्रीन, ऑप्शन डी है ऑयल। तो नंदलाल बोस का चित्र दांडी यात्रा का माध्यम है लिनोकट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम किंकर बैज की कला शिक्षा कहाँ पर हुई थी? ऑप्शन ए है श्री निकेतन, ऑप्शन बी है Calcutta school of art, option C है शांति निकेतन, ऑप्शन डी है बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट। तो राम किंकर बैज की कला शिक्षा हुई थी कहाँ पर? शांति निकेतन पर, ठीक है। राम किंकर बैज का टाइम पीरियड 1906 से 1980 ईस्वी है। इनका जन्म पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा के जुग्गीपारा में हुआ था, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आधुनिक भारतीय मूर्ति कला का पिता किसे माना जाता है? तो राम किंकर बैज को माना जाता है, ठीक है। राम किंकर बैज शांति निकेतन के शिल्प कला विभाग के विभागाध्यक्ष भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षितींद्रनाथ मजूमदार को कहा जाता है? ऑप्शन ए है कथा चित्रकार, ऑप्शन बी है संत चित्रकार, ऑप्शन सी है रसिया चित्रकार, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्षितींद्रनाथ मजूमदार को क्या कहा जाता है? संत चित्रकार कहा जाता है, क्योंकि ये वैष्णव धर्म से संबंधित होने के कारण इन्हें संत चित्रकार कहा जाता है। इन्होंने चैतन्य महाप्रभु का भी बहुत चित्र बनाया है, जैसे चैतन्य का गृह त्याग, ठीक है, चैतन्य की चटशाला, पालित मृग आदि इनके चित्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी है मदन मोहन मालवीय, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन डी है गगनेंद्र नाथ टैगोर। शांति निकेतन की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। कब की थी? अठारह ईस्वी को की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉश चित्रण पद्धति का जन्मदाता कौन है? ऑप्शन ए है नंदलाल बोस, ऑप्शन बी है क्षितींद्रनाथ मजूमदार, ऑप्शन सी है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन डी है रविंद्रनाथ टैगोर।
वॉश चित्रण पद्धति का जन्मदाता अवनींद्र नाथ टैगोर को माना जाता है, ठीक है। अवनींद्रनाथ ने जापानी चित्रकार याकुहामा ताइकोन व हिसिदा के साथ मिलकर भारत में वॉश चित्रण का प्रारंभ किया था, ठीक है, जिसमें इन्होंने जापानी वॉश तकनीकी के साथ अपनी निजी तकनीकी को मिश्रित करके नई पद्धति को जन्म दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली के लेखक कौन थे? ऑप्शन ए है पर्सी ब्राउन, ऑप्शन बी है स्टेला क्रेमरिस, ऑप्शन सी है अवनींद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन डी है सितारा देवी। मैंने अभी बताया आप लोगों को कि अवनींद्र नाथ की कौन-कौन सी पुस्तकें हैं, जिसमें से एक नाम बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली का भी था, ठीक है। तो बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली के लेखक है अवनींद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विचित्रा क्लब की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए है 1907, ऑप्शन बी है 1915, ऑप्शन सी है 1920, ऑप्शन डी है 1917। तो विचित्रा क्लब की स्थापना 1915 ईस्वी में हुई थी और किसने की थी? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने पश्चिम बंगाल में की थी, ठीक है। इस क्लास में यूथ कंपटीशन चैप्टर 10 के 30 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.